वेलो ग्रिवन, वेल्गम टू एड़ वे नौ जुलाई है आज, नौ जुलाई के करेंट अफेर देखेंगे उससे पहले मैं अपने बारे में कुछ बता दू मैसल पतुल, मेरा पास साल प्लस का आफलाइन टीचिंग के एस्पिरियंस है UPSC, SSC और State PCS के लिए पढ़ाता हूँ मैं Quality and Governance का टीचर हूँ इसका कुछ फादा आपको मिले, अभी ये मैंने नया स्टार्ट किया है YouTube चैनल, इस पे मेरे साथ जुड़िये और इस चैनल को और आगे ले जाने में रही होगी बनिए और जो भी वीडियोज आ रहे हैं अभी Current Affair मेंने स्टार्ट किया है तो ये आ रहे हैं, आगे और भी टीचर आएंगे इस प्लेटफॉर्म पे वो भी आपको पढ़ाएंगे इसमें क्या कमी है और क्या आपको अच्छा लगता है और क्या चाहिए Questions अगर मैं करा रहा हूँ उसका लेबल बढ़ाना है अगर तो ये भी Comment में जरूर बताएं हमें इसके लगा चैनल को Like से Subscribe करें चलिए स्टार्ट करते हैं आज कर डिसकुसिंदे ये News है IIT Madras के Researchers ने Artificial Intelligence Based Tool डबलब किया है जो energy quit cancer के निदान या Diagnosis पर सकता है ये Cancer के निदान के लिए Cancer के बारे में Cancer क्या होता है ये मैं आगे सम्झाऊंगा Cancer क्या होता है तो इस के इसको रोकने के लिए एक टूल बनाया है ये कोई मदा नहीं है ये सिर्फ और सिर्फ टूल एक file है जिसमें कुछ ऐसा फीचर्स डाले गया है जो cancer होने वाला है या उसके संभावना है तो यह पहले ही बता सकता है अगर उसकी जांच की जावा है तो अभी क्या है भारत में और पूरी दुनिया में cancer के शिदी क्या है इस समय पूरी दुनिया में 20,000,000,000,000 लोगों को cancer से पैदा करने वाले जीन का पता लगाने में सक्षम है या एक बड़ी उपलब्दी है क्यों बड़ी उपलब्दी एक तो यह भारत में हुआ सबसे बड़ी बात यह है दूसरी चीज चैंसर का एक बर अगर कैंसर बढ़ गया तो उसका इलाज फिर संभव नहीं है उसके कुछ स्टेज होते हैं उसमें पहले से पता लगे तो बचने के सब्मादा फिर तो बची जाता है लेकिन सेकेंड और थर्ड में फिर कठीन होता जाता है कई थर्ड में पहुंच गया तो अगर पहले से पता चल जाए यह बहुत अच्छी चीज़ होगी अच्छी नहीं हो जाए दुनिया के लिए भी और भारत के लिए यह जो टूल इन्हों ने तैयार किया है यह आयाइटी मद्रास के कुछ टीचर और चात्र मिलके की हैं तीन लोग मिलके की हैं उनके भी नाम अगे हम देखेंगे इसका नाम है पी बूट पी बूट नाम है यह पेपर में आ सकता है इस टाइप की कुछिन पूछे जाएं क्योंकि कैंसर से लिए रिलेटर तो काफी साज़ चीज़ है पूछी जाती है इसका नाम पी बूट है ध्यान रखिएगा यह टूल मसीन लर्न जिन क्या होते है यह टाइप है जिस के जिसमें कैंसर की संभाबना होती है तो यह कैंसर जो होता है हो कित excerpt प्रकालता होता है इसके कुछ टाइपहोते हैं यह इसके अलावा ये है पी आर के सी ए एंट एसो एक्स नाइन ये वाला अलसो ये वाला प्येस एन डी फोर तो ये चार टाइप के हैं इनके नाम आपको याद होने चाहिए इसको लिख लीजिए गप्री ये और ये पांच हो गए ठीक है पांच टाइप के इन में बर्गी करता है ये टाइप है जयान रखिएगा दो टाइप में पहले वर्गी करत करेगा उसके अंदर इस टाइप के जी इसके अंदर इस टाइप के बुरसूत रेजीन्स पाई जाते हैं जिन्होंने किया है उनकी फोटो आप देख सकते हैं ये हैं रगुनाथ रंगस्वामी साहब इ यह एं यह असिस्टेंट प्रोफेसर है आई-ाइटी मदरास में और यह रिसर्च स्कॉलर है यह प्रोफेसर है तो यह हैं पल्लवी सुधाकर इन तीन लोगों का नाम जरूर आपको किसी न किसी पेपर में देखने को मिलेंगे इसके लावर इन जीन्स के बारे में भी आए ही रहना चाहिए कि मसीन लर्निंग मॉड्यूल क्या होते हैं उसे भी देख लेते हैं इसकी मदूद से वह कुछ सर्टन तरीके को पहचान पाएगा जो पहले से हमारे तो नहीं जैसे करोना हो गया करोना वारस हो गया फ aims के बारे में पता नहीं तप पहले लेका और फ़या फोरान वालस ताइब के शीए अगर कोई बनाए जाएगी फॉरानी वाली साण डाल दी जाएगी उसमों पूराना जो भी इसका structure होगा वो तो ये पकड़ लेगा लेकिन नया structure आता है तो उससे साहधी वो ना पकड़ पा लेकिन cancer इतना जल्दी नहीं mutate होता है ठीक है इसका mutation धीरे होता है ये अपने आपको बदलता है इतना जल्दी है नहीं इसकी कुछ निश्चिती ही types हैं कुछ proper types हैं उ इंही के बारे में जानना होता है उसके बारे में अगर पता होता है इस फाइल में उन système में कुछ डेटा रहेगा उसको जानके और वो पहले से ही product कर देगा कि बई इसको cancer हो सकता है इसके जो genes है उसमें वह वाले लक्षन है ये जानने के बाद लोग क्यर करेंगे इसके सेल्स बनती है लेकिन कई बार क्या होता है अगर ये मूत कि इसी स्पीड से बनता है जो हमारे शाफ से होना जाई लेकिन कैंसर में क्या होता है इनके SPIT बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो SOLS बहुत TEEZी से बनने लगतीह है आपने सुनोगा कि SOLS BANTHी और मरती रहती है ठीक है इनके बनने और मरने का भी एक PATTERN होता है और जितनी बन रही है उतनी मरनी Chev beer मरने भी चाहिए जाहिए जादा नहीं होने चाहिए यह सिंपल है ज्यादा टेक्निकल में जाओंगा नहीं आई एक कुष्टिन देख लेते हैं प्रस्ट में हिक्स वोजान करके अस्तित्त के सुचकांग के लिए दिये गया प्रयात्म समाचार पत्रों में रहे इस करकी खोज का क्या मात्तो है क्यों खोजा गया फुल मिला के प लिए दूसरा है यह निकट भविस्त में हमें दो बिंदो के बीच के भौति कांथराल को पार किये बिना एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक आदार्थ इस्थानांत्रित करने की और धोगी की विकास करने में मदद करेगा यह हमें नाभीकी विखन्डन के लिए बहतर इंदन उत्पन करने में मदद करेगा तो कौन सा सही है बता दू इन दोनों का इससे संब्ढ़न नहीं है ऐसा कुछ नहीं हωνे वाला है यह वाला है हमें यह समझने में मदद करेगा कि मूल कड़ों में दरब विमान क्यों होता एक्स वोजान की जो कोज किया गया था दस साल हो गया दोजार बारा में किया गया था मूल कड़ों में दरब विमान क्यों होता है इसको समझने में ये वाला का मदद करेगा ये वाली कोज मदद करेगी तो इससे संबन्मीत था है तो सही आंसर मिल चुका है आपको सिंपल है पहला वाला सही है बागी सब गरत है चलिए आगे चलते हैं इसके बारे में कुछ और देखते हैं यह आपको एक मसीन दिख रही होगी इसका नाम है लार्ज हाइड्रोजन कोलाइडर इसी मसीन में सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने के लिए बनाया गया है जो सभी चीजों से सबसे छोटे ग्यात मूलभूत अंग है अपनी परिचलन अवस्था में या सुपर कंडक्टिंग इलेक्टो मैगनेट्स की एक रिंग के अंदर डिप्रीव दिशा में प्रकास की गती से लगबग दो प्रोटाणों को फायर करता है सुपर कंड़क्टिंग इलेक्टो मैगनेट्स द्वारा बनाया गया चुम्ड की छेत्र प्रोटॉन को एक तंग बीम के अंदर रखता है और उन्हें रास्ते में मार्ग दर्सित करता है कि बीम या पाइप के माध्यम से यात्र करे और अंत में वह प्रोटॉन से टकरा जाए क्योंकि यह जब दो प्रोटॉन यहां पर टकराएंगे आपस में तो क्या होगा बहुत ज्यादा हीट होगी बहुत ज्यादा हीट होने के बज़े से इसमें प्रॉब्लम आ सकती है इसके लिए इसे माइनस 271.3 डिगरी पर रखा जाता है एक बहुत फूल वातावरन में से रखा जाते हैं अगर हम इसके महत्त को देखें यह इसका सबसे इंपॉर्टन जो चीज़ से निकल के आती है कि ब्रंभांड कैसे बना था शुरुवात में ब्रंभांड कैसा रहा होगा यह चोटा सा करकी कि छोटे से कंड से ही स्टार्ट हुआ ऐसा माना जाता है अगर चो या अपना मंगल या नहीं हो जो कि हलक उसका रोबर फेल हो गया बट जब यह जाते हैं तो यहां की मिट्टी में और यहां की मिट्टी में कुछ सिमिलर्टी मिलती है बहुत सारी चीज़ें ऐसी है बहुत सारी क्या सारी चीज़ें वही है जो जो वहां है वही यहां है तो तो वहां पर कुछ दूसरी गैस मिलेगी लेकिन वह गैस यहां पर भी है इस तरह से यह चीज क्लियर है कि सब जगा एक ही जैसा पैटर्न है कोई ऐसा अंतर नहीं है तो अगर यह चीज जान लिया रहा है कि कंड कैसे तूटता है और किस प्रकार कि उससे एनरजी उत्पन हो स बेमान होता क्यों है यह जानने में इनको मदद मिलेगी तो इस चीज के लिए यह कारगर है इस चीज को समझने में यह कारगर है नेस्ट टॉपिक है एक्स्टेंशन टू ओबीसी सब कट्गराईजेशन कमिस्ट है दो अक्टूबर 2017 को क्या हुआ था एक आयोग बनाया गय गया था और इसका काम यह था कि ओवी सी के उपवर्विकोस पहचाने का कौन-कौन से में और कौन-कौन सामिल हो सकता है और किसे निकाला जाना चाहिए यह सब चीजें इसका काम था देखना यह नयमूर्थी रोहनी आयोग के नाम से जाना जाता है इसके लावा ओवी सी के के लिए कोई आयोग को गठन करना है तो वो आर्टिकल 340 के अंतरकत किया जाता है यह चीज लिहान रखना जरूरी है चुरुवात में क्या कहा गया था इनको 2 अक्टूबर 2017 से 2 अक्टूबर 2018 तक का टाइम दिया गया था यहाँ पे रिपोर्ट सौपनी थी लेकिन वो हो नहीं पाया अभी क्या किया गया है 2023 तक इन्हें अपनी रिपोर्ट सौपनी है इनका काम होगा कि extremely backward classes more backward classes and backward classes को पहचाने क्या है कई बार क्या होता है लाफ किसको मिलता है जो आगे जो खुद खेले से जॉपने हैं उनके बच्चे या इस तरह से लाफ पा रहे हैं तो सबसे पहले तो creamy layer का एक concept लाए गया था 2008 में आया था यह Supreme Court के कहने पर सुप्रीम कोट ने कहा था कि क्रीमी layer का क्राइटीरिया होना चाहिए जो लोग अब backward होने लाइक नहीं है जिनको अच्छी सुझान मिल रही है जो जो आप में हैं उनको क्यों ऐसा क्यों एक्स्ट्रा बोज क्यों भारत सरकार ढोए उनका यह था अभी क्या कहा गया है एक आयोग बनाए गया जिसे एक रिपोर्ट बनाने उग कहा गया जिसमें एक्स्ट्रीमली जो backward है उनको अलग किया जाए उनको थोड़ी सी अलग सुझाय मिलेंगी फिर वो आगे देखा जाएगा क्या होगा more backward जो थोड़ा ज्यादा backward है और जो normal backward है उनको अलग किया जाए ठीक है इस काउंसिल में तीन बनाए जाए पहले एक ही होता था backward classes सबके लिए same अभी इसको तीन पार्ट में अलग करने की बात कही गई गया इनके बारे में और कुछ बताएं तो उनिस सो तिरपन में पहली कि कि अच्छी एक अंडल यूग आया था मंडल नायो का काम क्या था मंडल आयों ने शबसे पहले था इनको पहचाना था कि ओबी सी कूंगे कौन पिछणा बर्ग में अमस्य एक था कि यह पीशह चाहले साल था कि पहले डिशाइड हो 120 कांवण उसके बार जब इन्हों ने मंडल आयों ने एक रिपोर्ट अप्नी प्रृष तुछ उन्हों का चैज वेपर्षाLo母 साथ लाइक है ये कहा था मंदल कमिशन में इसके बाद नाइंटीन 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 वन टू में सरकार एक फैसला लेती है पहले क्या था SC & ST के लिए आरक्षर की ये बीपी सिंग सरकार की बात कर रहा हूं बीपी सिंग सरकार SC & ST के लिए 22.5% का अरक्षर निर्धारिक था अभी इसको बढ़ा के कित्ता कर दिये गया नाइंटीन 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 पॉइंट कुछ फाइप परसें ठीक है इतना कर दिया गया अब इतना क्यों किया गया क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बीच में आ रहा था और सुप् पांस तो कित्ता हो जाएगा यह हो जाएगा अ कि एमंटी टू परसेंट ऑन्टी टू परसेंट कर अदर आक रख रख लो यहसे जाधा estos से जादा पर दें दा ओھल हू पर नहीं लगा सकती तुी कुछ भी हो आरक्षर्ण से जो और खायदा होता है उससे देश के efficiency में कमी नहीं आनी चाहिए, दक्षता में कमी नहीं आनी चाहिए, किसी काम के दक्षता में कमी नहीं आनी चाहिए, क्योंकि जो billion दिमाग का इंसान है, वो तो पहुंची जाएगा, कहीं न कहीं जाएगा, ठीक है, उनको रोकना नहीं है, तो 50% का criteria होना चाहिए, कि 50 परसेंट तो नॉर्मल आएंगे उसके लावा 50 परसेंट आरक्षण से यह उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था आज भी लगभग वही चलता है अलाकि कई सरकारों नहीं से बदलब यह 62 भी है कई जगा 62 परसेंट है इससे भी ज्यादा है 65 परसेंट भी है अंद्रा वंद्रा राक्षण जो 27 परसंट का रक्षण मिलेगा 27 परसेंट की गई यह 52 परसेंट देनी की बात की थी वैसे तो वडिटी है 812 परसेंट का लाश्ट लास्टव्चॉथ के लिए में दिया गया 27 और यह मिला लेंगे बाइस तो 49 होता तोटल 50 परसेंट लगबख 50 परसेंट अरक्षन फिर इसके बाद दिया गया तो आज का सेसन यहीं खतम करेंगे थैंकियो फर वाचिंग एड़ी स्टेडी